पार्लियामेंट का मानसून सेशन चालू है और वहाँ पे ऑपोजिशन के नेताओं ने एक सवाल पूछा कि हमारे देश में जो Muslims हैं और जो माइनॉरिटीज़ हैं उनमें से कितने परसेंट Muslims और कितने percent minorities below poverty line है इंडिया में। जो गरीबी रेखा है उसके नीचे कितने परसेंट Muslims हैं, उसके नीचे कितने परसेंट माइनॉरिटीज़ हैं और भारत सरकार उनके upliftment के लिए क्या-क्या कदम उठा रही है। यह सवाल आज पार्लियामेंट में उठा मानसून सेशन में, लोकसभा में, जिसका जवाब हमारे minority affairs minister Smriti Irani ने दिया। क्या था जवाब, किस तरीके से भारत सरकार Muslims और बाकी माइनॉरिटीज के वेलफेयर के लिए कदम उठा रही है, बजटरी एलोकेशन क्या रहा है और क्या उसमें हमारे को मुख्य परीक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से और एसए के पॉइंट ऑफ व्यू से ट्रेंड्स देखने को मिलते हैं, प्री मेंस इंटरव्यू के पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ पे schemes, initiatives, डेटा और डेटा एनालिटिक्स देखेंगे। Unacademy में सब्सक्राइब करने के लिए user referral code Mudit Gupta 20% discount के लिए 29 July तक अगर आप Unacademy में सब्सक्राइब कर रहे हैं तो Unlock 20 ऑफर चालू है, जहां पे आपको 20% का डिस्काउंट मिलेगा Unacademy पे। 28 जुलाई से नए बैचेस शुरू हो चुके हैं इंग्लिश हिंदी बाइलिंगुअल में। प्री मेंस इंटरव्यू की पूरी कवरेज यहाँ पे करवाई जाएगी। एंड ऑल्सो Unacademy के Notes 2.0 जो कि 20 प्रिंटेड बुक्स हैं वो आपको मिलेंगे, including mind maps, PYQs, comprehensive coverage standard books और एनसीईआरटीज का। साथ में सीएसई एश्योर ऑफर चालू है, जहां पे अगर आप Unacademy में सब्सक्राइब कर रहे हैं तो आपको 20% का डिस्काउंट तो मिलेगा ही, साथ में दो साल से ऊपर के सब्सक्रिप्शन पे एक साल का सब्सक्रिप्शन एब्सोल्युटली फ्री मिलेगा। ऑप्शनल के बैचेस शुरू हो चुके हैं इंग्लिश हिंदी बाइलिंगुअल में 31 को सुबह 11 बजे Unacademy Combat होगा, so do subscribe to Unacademy. Right, सबसे पहले अगर हम देखें तो भारत सरकार ने यहाँ पे ये बोला कि हमारे यहाँ जो गरीबी रेखा है उसके नीचे कितने लोग हैं, हम उसका रिलीजन वाइज एनालिसिस नहीं करते। मतलब कि गरीबी और रिलीजन को हम अलग रखते हैं और गरीबी रेखा के नीचे कितने हिंदूज हैं, कितने Muslims हैं, कितने पारसी, कितने जैन, कितने सिख, कितने क्रिश्चियंस हैं, ये हम एनालाइज नहीं करते। हमारे लिए सिर्फ ये मायने रखता है कि गरीबी रेखा के नीचे जो भी हैं वो भारतीय नागरिक हैं और उनका विकास और upliftment हमारे को करना है। ऐसा मिनिस्ट्री ऑफ Minority अफेयर्स ने पार्लियामेंट में बोला। यहां पे एक चीज समझनी है कि मनमोहन सिंह सरकार जब पावर में थी उस टाइम पे सच्चर कमेटी और अमिताभ कुंडू कमेटी बनाई गई थी और उन कमेटीज ने बताया था कि Muslims का जो status है इंडिया में वो काफ़ी ज़्यादा पिछड़ा हुआ है और भारत सरकार की ये कमेटीज ने बताया था कि Muslims के अमंग्स पावर्टी जो है वो काफ़ी ज़्यादा है। उसी रिपोर्ट से थोड़ा सा लिंक करते हुए ऑपोजिशन के नेताओं ने यह सवाल पूछा कि एग्जैक्टली कितने परसेंट Muslims और माइनॉरिटीज जो है वो पावर्टी लाइन के नीचे हैं, लेकिन सरकार ने बोला कि हम रिलीजन बेस्ड एनालिसिस नहीं करते पावर्टी लाइन का। राइट, सरकार ने बोला कि जितने भी गरीबी रेखा के नीचे Muslims और दूसरी Minority Communities के लोग हैं वो भारत सरकार की सारी schemes और 10% जो ईडब्ल्यूएस इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए आरक्षण है उसका बेनिफिट उठा सकते हैं। अगर आपको नहीं पता तो बता देता हूं, भारत सरकार ने 2019 में ईडब्ल्यूएस के लिए 10% रिजर्वेशन निकाला था, जहां पे सरकारी इंस्टीट्यूशंस, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस और जॉब्स में दस परसेंट तक आरक्षण मिलेगा गरीबी रेखा से नीचे वाले लोगों को, जो इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन है उनको यहां पे दस परसेंट तक का आरक्षण मिलेगा। तो भारत सरकार ने पार्लियामेंट में आज ये बोला कि जो भी गरीबी रेखा के नीचे माइनॉरिटी कम्युनिटी के मेंबर हैं उनको भी इस टेन परसेंट ईडब्ल्यूएस रिजर्वेशन का बेनिफिट मिलेगा। ठीक है, अब यहां पे हम देखते हैं कि सरकार माइनॉरिटीज के upliftment के लिए, स्पेसिफिकली माइनॉरिटीज के upliftment के लिए सरकार क्या कदम उठा रही है। तो जितने भी सरकार कदम उठा रही है उनको हम तीन पिलर्स में, तीन कैटेगरीज में डिवाइड कर सकते हैं। Education related measures, employment related measures और इंफ्रास्ट्रक्चर रिलेटेड मेजर्स। मुख्य परीक्षा में और एसए में अगर आपसे सवाल पूछा जाता है तो आप इसी तरीके से वहां पे हाईलाइट करेंगे तो आंसर थोड़ा स्ट्रक्चर्ड और नीट एंड क्लीन लगेगा कि हाँ आपने बहुत ही वेल आर्टिकुलेटेड तरीके से अपना आंसर लिखा है। अगर हम एजुकेशन रिलेटेड इनिशिएटिव्स देखते हैं तो सबसे पहले सरकार जो है पोस्ट मैट्रिकुलेशन और प्री मैट्रिकुलेशन स्कॉलरशिप देती है माइनॉरिटी कम्युनिटी के स्टूडेंट्स को। मतलब कि जब वो स्कूल में होते हैं और अच्छे नंबर लाते हैं तो सरकार उनको डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर के माध्यम से, मतलब कि उनके Bank अकाउंट के खाते में सीधा पैसा ट्रांसफर करके उनको स्कॉलरशिप देती है स्कूल एजुकेशन प्रमोट करने के लिए। उसके बाद सरकार एक Naya Savera स्कीम लेके आई है जहां पे माइनॉरिटी कम्युनिटी के जो स्टूडेंट्स हैं उनको IIT, JEE, NEET, engineering, medical और दूसरे एंट्रेंस एग्जाम्स के लिए फ्री कोचिंग दी जाती है, जिससे कि माइनॉरिटी कम्युनिटीज के जो छात्र हैं वो ज्यादा से ज्यादा कंपेटिटिव एग्जाम्स क्लियर कर पाएं। Naya Savera स्कीम काफी इंपॉर्टेंट स्कीम है जो मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स के अंडर ही चलती है, आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा ऐसे माइनॉरिटी कम्युनिटी के छात्र जो बाहर जाके यूएस, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, यूके वगैरह जाके पढ़ना चाहते हैं, उनके लिए सरकार एक स्कीम लेके आई है जिसका नाम है Padho Pardesh स्कीम। ये प्रदेश नहीं है, परदेश है। परदेश मतलब फॉरेन कंट्री। Padho Pardesh स्कीम, बाहर जाके पढ़ाई करिए। इस स्कीम के अंदर क्या हो रहा है, आपको पता है कि अगर कोई भी इंडिया से बाहर पढ़ने जाता है तो मोस्टली लोग जो होते हैं वो लोन लेते हैं, एजुकेशन लोन। अगर आप एजुकेशन लोन ले रहे हैं तो उसके ऊपर ऑब्वियसली बात है आपको ब्याज भी देना पड़ेगा, इंटरेस्ट भी देना पड़ेगा। माइनॉरिटी कम्युनिटीज के छात्र अगर Padho Pardesh स्कीम के अंदर एजुकेशन लोन ले रहे हैं फॉरेन एजुकेशन के लिए, तो सरकार उनको यहाँ पे इंटरेस्ट सब्सिडी देगी, मतलब कि जो ब्याज है उसमें थोड़ी सी छूट मिलेगी और उनको लोन जो है थोड़ा सा चीप पड़ेगा। तो स्कूल टाइम पे एजुकेशन मतलब कि स्कॉलरशिप, Naya Savera, एंट्रेंस एग्जाम, Padho Pardesh फॉरेन एजुकेशन के लिए इंटरेस्ट सब्सिडी स्कीम। इसके अलावा भारत सरकार की एक और स्कीम है जिसे कहते हैं Nai Udaan स्कीम। अगर आपने यूपीएससी या एसएससी का प्रीलिम्स एग्जाम क्लियर करा है और आप मेंस और इंटरव्यू की तैयारी कर रहे हैं और आप माइनॉरिटी कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं, तो Nai Udaan स्कीम के अंदर सरकार आपको मेंस और इंटरव्यू की गाइडेंस यहां पे प्रोवाइड करेगी और एसएससी के दो दूसरे लेवल्स होते हैं उनके लिए गाइडेंस प्रोवाइड करेगी Nai Udaan स्कीम। तो ये जो एजुकेशन रिलेटेड इनिशिएटिव्स हमने देखे माइनॉरिटी कम्युनिटीज के लिए, आप देखिए कि school level, higher education, competitive exams और जॉब के लिए भी यहां पे इनिशिएटिव्स लिए गए हैं।
इसके अलावा अगर हम एम्प्लॉयमेंट रिलेटेड स्कीम्स देखते हैं तो पहले भारत सरकार की कई सारी अलग अलग एम्प्लॉयमेंट रिलेटेड स्कीम्स चलती थी, जैसे कि सीखो और कमाओ, उस्ताद, हमारी धरोहर, नई रोशनी, नई मंजिल। मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स जो है माइनॉरिटी कम्युनिटीज की एम्प्लॉयमेंट जनरेट करने के लिए, माइनॉरिटीज के अमंग्स एम्प्लॉयमेंट को बढ़ावा देने के लिए ये पांच स्कीम्स रन करता था। रिसेंटली इसी साल 2022-23 फाइनेंशियल ईयर में सरकार ने ये सारी की सारी स्कीम्स को मर्ज कर दिया है। ये सारी की सारी स्कीम्स को मर्ज कर दिया गया है into one scheme known as PM VIKAS scheme. बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है क्योंकि ये इसी साल हुआ है कि जो माइनॉरिटी अफेयर्स की पुरानी एम्प्लॉयमेंट रिलेटेड स्कीम्स थी उन सबको मर्ज करके एक सिंगल स्कीम बना दी गई है, that is PM Vikas scheme. ये जो यहाँ पे वर्ड विकास है इसका फुल फॉर्म है प्रधानमंत्री विरासत का संवर्धन। पीएम का फुल फॉर्म प्रधानमंत्री, विकास का फुल फॉर्म सरकार ने यहाँ पे दिया है विरासत का संवर्धन। मतलब कि PM VIKAS स्कीम जिसके अंदर जो माइनॉरिटी कम्युनिटीज हैं वहां पे उन्हें लाइवलीहुड प्रोवाइड किया जाएगा, स्किल डेवलपमेंट प्रोवाइड करी जाएगी, एजुकेशन, एंटरप्रेन्योरशिप प्रमोट की जाएगी उनके अमंग्स कि जो माइनॉरिटी कम्युनिटी के लोग हैं वो आगे आके अपना खुद का धंधा, अपना खुद का बिजनेस सेटअप कर सकें। उनको चीप रेट ऑफ इंटरेस्ट पे लोन प्रोवाइड किए जाएंगे, मार्केट लिंकेजेस दी जाएंगी, मतलब कि उन्हें मार्केट से जोड़ा जाएगा जिससे कि वो अपने प्रोडक्ट्स को बेच सकें, और साथ में ट्रेड और टूरिज्म सर्किट प्रमोट किए जाएंगे ऐसी जगहों पर जहां पे माइनॉरिटी कम्युनिटी के जो आर्टिजन्स हैं वो काफी ज्यादा एक्टिव हैं। यहां पे सरकार ने बोला कि जितनी भी PM VIKAS स्कीम है और जो भी इनिशिएटिव्स हैं यहां पे माइनॉरिटी कम्युनिटीज पे तो हमारा फोकस रहेगा ही, लेकिन साथ में माइनॉरिटी कम्युनिटीज के अंदर जो स्पेसिफिकली आर्टिजन्स हैं उनके ऊपर हमारा बहुत स्पेशल फोकस रहेगा कि उनकी ट्रेनिंग, उनका क्रेडिट, उनकी मार्केट लिंकेज और उनके प्रोडक्ट्स को ग्लोबल लेवल और एग्जीबिशंस में एग्जिबिट करना, यह सरकार की काफी बड़ी प्रायोरिटी रहेगी। अगर हम बात करें इंफ्रास्ट्रक्चर रिलेटेड स्कीम की तो ministry of minority affairs infrastructure promote करने के लिए एक स्कीम चलाती है, इसका नाम है प्रधानमंत्री जन विकास कार्यक्रम। ये जो जन विकास कार्यक्रम है इसका मेजर ऑब्जेक्टिव है कि माइनॉरिटी कम्युनिटी के हेल्थ, एजुकेशन और स्किल्स को प्रमोट करने के लिए और साथ में माइनॉरिटी कम्युनिटी की जो महिलाएं हैं उनके सशक्तिकरण के लिए, उनके एम्पावरमेंट के लिए सरकार जो है इंफ्रास्ट्रक्चर सेटअप कर रही है प्रधानमंत्री जन विकास कार्यक्रम के अंदर। ये सारी की सारी स्कीम्स जो मैंने आपको बताई हैं ये मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स के अंदर आती हैं फॉर माइनॉरिटी upliftment, राइट। हमने स्कीम्स देख ली, education related, employment related, infrastructure related, और काफी बेहतरीन स्कीम्स हैं, सरकार काफी कुछ कर रही है माइनॉरिटीज के लिए। लेकिन भारत सरकार का ही आज जो पार्लियामेंट में डेटा आया उस डेटा को थोड़ा सा एनालाइज करते हैं। सरकार ने बोला कि हमने 2019-20 वाले फाइनेंशियल ईयर में 4700 करोड़ रुपीस अलॉट करे माइनॉरिटी प्रोजेक्ट्स को। ये जो स्कीम्स हैं इनको 4700 करोड़ रुपीस अलॉट किए गए। 2020-21 में जो कोविड ईयर था उस साल ये डिक्लाइन हो गया और 4000 करोड़ रुपए दिए गए। 2021-22 जब सेकेंड वेव थी कोविड की उस साल भी 4300 करोड़ रुपीस दिए गए। और 2022-23 जो अभी वाला फाइनेंशियल ईयर है उसमें 5000 करोड़ रुपए दिए गए हैं माइनॉरिटीज के लिए, और ये जो सारी की सारी स्कीम्स हैं इनमें पैसा लगाने के लिए 5000 करोड़ रुपए दिए गए हैं।
अगर हम जीडीपी के कंपैरिजन में देखते हैं तो ये फंड एलोकेशन काफी कम है। ये फंड एलोकेशन जो है माइनॉरिटीज के पॉपुलेशन के प्रपोर्शन में नहीं है। हमें पता है कि अप्रॉक्सीमेटली 14% पॉपुलेशन जो है वो Muslims की है और बाकी दूसरी Minority Communities भी हैं। तो ये जो सारा का सारा पैसा है ये थोड़ा सा डिसप्रोपोर्शनेट है, मतलब कि जो फंड एलोकेशन है वो कम है। एक बात। दूसरी बात, over the years usually fund allocation जो है वो इंक्रीज होना चाहिए, लेकिन यहां पे हमने देखा एक ट्रेंड कि या तो फंड एलोकेशन ऑलमोस्ट कांस्टेंट है या फिर डिक्लाइन हो रहा है। जो फंड एलोकेशन इंक्रीज होना चाहिए था वो नहीं हो रहा है और यहां पे फंड एलोकेशन काफी ज्यादा स्टैग्नेंट और स्टेबल रहा है। तो हमें अगर माइनॉरिटीज के ऊपर उत्तर लिखने के लिए आता है मुख्य परीक्षा, इंटरव्यू या फिर एसे में, तो हम एक बैलेंस आंसर लिखेंगे कि सरकार अच्छे कदम भी उठा रही है जो हमने सारे देखे, और सरकार की तरफ से थोड़े से लूप होल्स भी हैं, थोड़ी सी कमी भी रही है जो हमने इस ग्राफ के माध्यम से देखी कि सारी बात ठीक है, लेकिन जब पैसा अलॉट करने की बात आती है तो वहां पे हमारे को ओवर the years progress नहीं दिख रही है, राइट। तो ये है पूरा का पूरा हमारा माइनॉरिटी अफेयर्स का आज का पार्लियामेंट्री डिबेट की उन्होंने एग्जैक्टली माइनॉरिटीज के कॉन्टेक्स्ट में क्या बोला और क्या डेटा प्रेजेंट करा। Unacademy सब्सक्राइब करने के लिए use the referral code Mudit Gupta for 20% discount. Let's crack it.